सड़क किनारे फास्ट फूड का मज़ा लेना लोगों को काफी पसंद है राजधानी राची में सड़क किनारे जगा जगा आपको फूडवेन मिल जाएगा लेकिन आज जिस फूडवेन से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं वहां की बात ही कुछ निराली है ये जो फूडवेन है इसका नाम है उमंग फूडवेन जो की अशोक नगर गेट नमबर 5 के ठीक सामने खड़ा है अब आप सोच रहे होंगे कि इस वेन में ऐसा क्या अलग है ये तो दूसरे फूडवेन की ही तरह है तो हम आपको बता दे कि इस फूडवेन की बात इसलिए अलग है क्योंकि यहां जो सिगनेचर डिस मिलता है शायद ही आपको राची के किसी और फूडवेन या रेस्टरेंट में मिलेगा मैक्सिको डिस ताकोज जो कि इस फूडवेन का सिगनेचर डिस है और यह कहीं और आपको नहीं मिलेगा जो अथेंटिक ताकोज है जो मेक्सिको में मिलता है वो मैंने यहां पर लाया वहा है ताको जो किमाच टाइल टाको जो कि हम लगाए सिग्नेचर टेश है जो कि आपको राची में बहुत कम गए लिड़ा तो आप त्राइ कर सकते हैं पैस्त हैं लोगा और जो मैंने खा रहा हूं यह जो आप देख रहे हैं यह है मटन निहारी इसका नाम भले ही मटन निहारी है लेकिन यह है पूरा वेज सोया चाप को कीमा बना के उसमें मटन निहारी का फ्लेवर डाला गया है साथी यह है मैदा और मकई के आटे का मिक्स रोटी जिसे सेखने के बाद इसमें सौस लगाया जा रहा फिर इसमें 700 सिजलिंग डाला गया अब इसमें प्याज डाला गया और यह अब चीज डाला जा रहा है और फिर पेरी-पेरी मसाला और फिर इस कीमे को इसमें डाला जा रहा ये सिर्फ मैक्सिको में मिलता है और ये फूड जो है वो नॉन्वेज का सब्स्टिट्यूट है बता दे कि इसमें अब मियोनीज डाला गया और एक बार फिर से पेरी-पेरी मसाला डारा गया और इसके बाद अब इसे बटर में सेख कर क्रिस्पी किया जा रहा जैसा कि आप देख रहे हैं ये गर्मा-गरम टाकोज रेडी हो गया है जिसे अब हम खुद टेस्ट करेंगे मैं अब प्राइस क्या है कि मेरा पैसन था फुट फुट टेलेक्ट करनी एक रेस्टाट में एक फुलना का था अब आप से टिस्टाइब हैं नहीं चुट जी कि मेरे फ्रेंड में से बाद किया तो अप छोड़ना से स्टार्ट की जिए ज़ित ब्यामी के वह अवर चलाग चलाग जब एंदा स्टावपलाग और यह तो हुआ है